Hello, welcome back to everyone. Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल में आप सभी साथियों का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, Medicolozy Nursing Services के द्वारा एनएचएम के लिए आपके लिए क्लास कंडक्ट करवा रहे हैं और अभी तक हमने आपके लिए नाइन क्लास कंडक्ट करवा दिया है। और जो आज का हमारा क्लासेस रहने वाला है वो आज का हमारा क्लासेस दसवें नंबर का आज का क्लासेस रहने वाला है। आज के क्लास में आपके लिए क्या खास रहने वाला है तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली ऐसी ही NHM related informative classes आपसे मिस ना हो और आपको हर चीज़ का नोटिफिकेशन टाइम रहते ही मिल पाए। किसी भी वैकेंसी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हुआ, नर्सिंग प्रोफेशन में क्या नया चल रहा है उसका भी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाता है। तो सारी जानकारी आपको Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल पर देखने को मिल जाएगी। ठीक है, आज का जो हमारा क्लासेस रहने वाला है वो कल के कंटिन्यूशन का ही क्लासेस आज हम उसको कैरी ऑन करने वाले हैं। तो वीडियो को अच्छे से देखिएगा, हर एक चीज़ को अच्छे से समझिएगा ताकि आपको आने आने वाले एनएचएम एग्ज़ाम में आपका बेस्ट से बेस्ट दे पाएँ। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हम आज का हमारा क्लासेस। जो स्टूडेंट्स आज का जो हमारा क्लासेस रहने वाला है वो एम्ब्रियोनिक एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट का रहने वाला है। ये खास इंपॉर्टेंट गायनिक की तरफ से क्लासेस रहने वाला है कि कैसे एक जो बेबी होता है उसका कैसे डेवलपमेंट होता है, कितने वीक्स में होता है, पर वीक्स का मैं यहाँ पे आपको डिटेल में डिस्कशन करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे बताया गया हुआ है कि जो फर्स्ट वीक में बेबी का डेवलपमेंट होता है उसमें क्या देखने को मिलता है। जो फर्स्ट वीक में होता है, जो हमें बता दें कि जो फर्स्ट वीक में आपका डेवलपमेंट देखने को मिलता है, यदि फर्स्ट डे का बात किया जाए तो फर्स्ट डे आपका फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। ठीक है, फर्टिलाइजेशन कहाँ देखने को मिलता है तो फर्टिलाइजेशन देने में जैसा मैंने आपको मेरी की ओल्ड क्लासेस में बताया कि आपका फर्टिलाइजेशन एम्पुला पार्ट में देखने को मिलता है, एम्पुला में देखने को मिलता है। तो किसके पार्ट में देखने को मिलता है तो एम्पुला होता है किसके, फैलोपियन ट्यूब के एम्पुला पार्ट में आपका फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। वो फर्टिलाइजेशन कब हो जाता है तो फ्रेंड्स जो फर्टिलाइजेशन होता है वो आपका डे वन में ही कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, बात करें हम डे टू का। ठीक है, आफ्टर फर्टिलाइजेशन डे टू में क्या होता है, टू सेल का स्टेज फॉर्मेशन हो जाता है। ठीक है, after two two days next three days का बात करें तो मोरुला का यहाँ पे क्या हो जाता है, मोरुला बन जाता है। ठीक है, क्या बन जाता है, मोरुला बन जाता है, जो कि सोलह सेल का, सोलह के समथिंग सेल का यहाँ पे प्रेजेंट होता है, सोलह सेल के समथिंग रहता है और ये मोरुला होता है, मतलब इसमें आपको चीज़ें देखने को मिलती है। ठीक है, वही बात करते हैं हम किसका, आ, डे फोर्थ में क्या होता है तो डे यदि फोर्थ का बात किया जाता है तो डे फोर्थ में आपका अर्ली ब्लास्टोसिस्ट बनता है। क्या बनता है, अर्ली ब्लास्टोसिस्ट का यहाँ पे डेवलपमेंट हो जाता है इन द एम्ब्रियोजेनिक डेवलपमेंट, ठीक है। बात करें हम डे फाइव का तो लेट ब्लास्टोसिस्ट का यहाँ पे डेवलपमेंट हो जाता है बेबी का। बात करें हम डे सिक्स और डे सेवन का तो even during the first week fertilization to implantation, यहाँ पे क्या हो जाता है कि आपका इम्प्लांटेशन हो जा हो जाता है। छः से सात डे में क्या देखने को मिलता है तो आपका इम्प्लांटेशन देखने को मिलता है, ठीक है। इसमें क्या होगा, आपका इन्वेशन होगा, इनिशिएशन होगा, पेनिट्रेशन होगा और फाइनली क्या होगा कि वो यूट्रस में बेबी घूम घूम के क्या करेगा आपका कि छः छः से सात दिन में क्या करेगा, अपना एक जगह परफेक्ट कर लेगा और वहाँ पे वो क्या होगा, इम्प्लांटेशन वहाँ पे उसको देखने को मिल जाएगा। तो जो ये है वो आपको फर्स्ट वीक में ये सारी चीज़ें कंडीशन देखने को मिल जाती है। कभी-कभी क्या होता है कि डायरेक्ट ही आपसे एग्ज़ाम में इस तरह के क्या क्या है कि क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो आई होप आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा कि किस। तो साथियों आपको यहाँ पे वन वीक का कितना भी जो एम्ब्रियोजेनिक डेवलपमेंट होता है एक बेबी का वो यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं हम सेकंड वीक का कि सेकंड वीक में क्या-क्या आपको इवेंट्स देखने को मिलता है, ठीक है। डे एट का बात करें तो बिलिमिनियर डिस्क फॉर्मेशन हो जाता है। डे नाइन का बात करें तो ट्रोफोब्लास्ट विद द हो जाता है, आपका ट्रोफोब्लास्ट का निर्माण हो जाता है। डे के डे टेन का बात करें, यदि डे टेन का बात किया जाए तो इसमें क्या देखने को मिलता है आपको, एम्ब्रियो इन यूट्रस में देखने को मिलता है। किस में देखने को मिलता है? डे टेन में। कभी-कभी पूछा जाता है कि एम्ब्रियो इन यूट्रस कितने दिन में देखने को मिलता है, तो डे टेन में देखने को मिलता है। और डे इलेवन क्या हो जाता है, आफ्टर ओवुलेशन का डे हो जाता है, ठीक है। बात करें हम extra, extra embryonic mesoderm development का वो हो जाता है, तो एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेसोडर्म डेवलपमेंट आपको कब देखने को मिलता है, तो वो आपको देखने को मिलता है, वो आपको देखने को मिलेगा बारहवें दिन में आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। बात करें हम तेरहवें दिन में क्या देखने को मिलता है, तो तेरहवें दिन में आपको यूट्रोप्लासेंटल सर्कुलेशन स्टार्ट हो जाता है। क्या हो जाता है? यूट्रोप्लासेंटल सर्कुलेशन स्टार्ट हो जाता है। क्या हो जाता है? यूट्रोप्लासेंटल सर्कुलेशन यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। एम्ब्रियो, एम्ब्रियोनिक डिस्क भी यहाँ पे निर्माण हो जाते हैं, ठीक है। तेरहवें दिन में आपको क्या देखने को मिलता है, प्राइमरी विलाई, सेकेंडरी विलाई और टर्सरी विलाई का आप नाम सुन के रखो, तो तेरहवें दिन आपका प्राइमरी विलाई का क्या हो जाता है, यहाँ पे फॉर्मेशन हो जाता है। तो इसकी वजह से क्या होता है, आपका ये यूट्रोप्लासेंटल सर्कुलेशन भी देखने को मिलता है, ठीक है। बात करें हम नेक्स्ट का कि नेक्स्ट क्या क्या चीज़ें रहने वाली है, तो यहाँ पे सेकेंड वीक का हो गया। फर्स्ट वीक में क्या क्या होता है, सेकेंड वीक में क्या हो, क्या होता है, एक बेबी का डेवलपमेंट, कंप्लीट डेवलपमेंट कैसे होता है, वो जानकारी मैं आपको यहाँ पे डील कर रहा हूँ, ठीक है। बात करें हम नेक्स्ट वीक का कि थर्ड वीक में क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है एक बेबी में, तो बात करें हम डे फिफ्टीन का, तो यहाँ पे लेटरली इस्टेब्लिशमेंट देखने को मिलता है। बात करें डे सोलह में तो क्या होता है, formation of the germ layer हो जाती है। यहाँ पे सेकेंडरी बिलाई का निर्माण हो जाता है। किसका हो जाता है, सेकेंडरी बिलाई का निर्माण हो जाता है, ठीक है।
एपीब्लास्ट फॉर्मेशन हो जाता है। टर्सरी एपीब्लास्ट का क्या हो जाता है, यहाँ पे फॉर्मेशन भी देखने को मिलता है। टर्मिनल एम्ब्रियोनिक डिस्क का निर्माण भी आपको किसमें कितने दिन में देखने को मिलता है, तो वो आपको 18 दिन में देखने को मिलता है, ठीक है। 19वें दिन का बात किया जाए कि 19वें दिन में क्या देखने को मिलता है, तो सी एन एस इंट्यूबेशन देखने को मिलता है, ठीक है। क्या देखने को मिलता है, सी एन एस इंट्यूबेशन आपको देखने को मिल जाएगा, इंडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। मतलब सी एन एस का धीरे धीरे क्या होता है, फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाता है। 20वें दिन का बात करें तो न्यूरलेशन, न्यूरल फोल्ड एलिवेटेड देखने को मिल जाता है आपको किस पे, 20वें दिन में आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएगी। और 21वें दिन में क्या देखने को मिल जाता है, तो 21वें दिन में मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे मैंने फर्स्ट के प्राइमरी बिलाई, सेकेंडरी बिलाई और टर्सरी बिलाई जो होता है वो आपके 21वें दिन में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। Transfer section through the somatized region में देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से करके आपका थर्ड वीक में भी ये चीज़ें देखने को मिल जाती है। और आपका हार्ट पंप और सर्कुलेशन भी आपका स्टार्ट किसमें ही हो जाता है, तो आपका थर्ड वीक में ही ये चीज़ें भी देखने को मिल जाती है। आपका फीटल का जो सर्कुलेशन होता है वो स्टार्ट कब होता है, बीइंग हो जाता है, तो वो थर्ड वीक में कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अच्छे से ध्यान रखना है, आने वाले एन एच एम मध्य प्रदेश में इस तरह के, के क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट लैंग्वेज बना के पूछ लिए जाएंगे, तो इस तरह के क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। हालांकि ये क्वेश्चन फॉर्म में भी हो सकते हैं, बट ये गोल्डन पॉइंट्स है तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं हम नेक्स्ट का कि 4 वीक में एक बेबी का डेवलपमेंट क्या-क्या हो जाता है, ठीक है। बात करें हम यदि 4 वीक का, तो डे 22 का बात करें तो न्यूरल ट्यूब क्लोजर बिगिन हो जाता है। क्या हो जाता है कि जो न्यूरल ट्यूब होता है वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, क्लोजिंग होना स्टार्ट हो जाता है, न्यूरल ट्यूब जीपर हो जाता है। और बात करें हम डे 24 या 25 का, तो villus formation continuously in the placenta, जैसा मैंने बताया कि कंटिन्यूसली प्लाजेंटा में आपका विलस फॉर्मेशन देखने को मिलता है, ठीक है। क्या देखने को मिलता है, कंटिन्यूसली विलस प्ला-, प्लाजेंटा में देखने को मिल जाता है, ठीक है। बात करें हम डे 26 का, तो फेरेंजियल आर्च पे प्रेजेंट हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, तो फेरेंजियल आर्च यहाँ पे प्रेजेंट हो जाता है, ठीक है। बात करें हम किसका, डे 27 का, तो number of the somite increase हो जाता है, न्यूरुलेशन हो जाता है, फिर यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो फोर्थ वीक में ये चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाती है, तो आपको मोस्ट ऑफ द चीज़ें ब्लाइस फॉर्मेशन देखने को मिलता है, न्यूरल ट्यूब का फॉर्मेशन भी यहाँ पे क्लोजर हो जाता है, ठीक है। बात करें हम वीक फिफ्थ का, ठीक है, किसका बात कर रहे हैं स्टूडेंट्स, तो वीक वीक फिफ्थ का यदि बात किया जाए, किसका, वीक फिफ्थ का यदि बात किया जाए तो यहाँ पे arm and the leg buds form हो जाते हैं। कि क्या हो जाते हैं, 29 डेज में क्या हो जाते हैं, आपके आर्म होते हैं और आपके जो लेग होते हैं वो क्या हो जाते हैं, फॉर्म हो, फॉर्म होना स्टार्ट हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, आर्म और लेग क्या हो जाते हैं, फॉर्म होना स्टार्ट हो जाते हैं। और वीक किस, कौन से वीक का बात करें, यदि वीक फिफ्थ का बात करें तो डेवलपमेंट ऑफ द फेस भी हो जाता है। क्या हो जाता है, डेवलपमेंट ऑफ द फेस भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है। क्या देखने को मिलता है, डेवलपमेंट ऑफ द फेस देखने को मिल जाता है, ठीक है। क्या देखने को मिल जाता है, डेवलपमेंट ऑफ द फेस देखने को मिल जाता है। डेवलपमेंट ऑफ द गट भी आपको कितने में देखने को मिल जाती है, तो वीक 5 में देखने को मिल जाती है, ठीक है।
अब बात करते हैं हम किसका वीक फाइव में और क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है। तो वीक फाइव में ही आपको प्रेजेंस ऑफ क्या देखने को मिलता है स्टूडेंट, तो presence of embryo in the chorionic cavity में आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। बात करें हम नेक्स्ट का कि formation of the umbilical ring का भी यहाँ पे फॉर्मेशन आपका किसमें फिफ्थ वीक में देखने को मिल जाता है। कितने में दिख जाता है, तो फिफ्थ वीक में आपको formation of the umbilical ring का देखने को मिल जाता है। बात करें हम फिफ्थ वीक का ही तो optic cup and the lens placode देखने को मिल जाता है और branchial arch and the cleft यहाँ पे भी फॉर्मेशन हो जाता है। तो इतनी चीज़ें यहाँ पे किसमें देखने को मिल जाती है, तो वीक फिफ्थ में आपको ये सारी चीज़ें क्या है कि कम्प्लीटली बेबी का धीरे धीरे डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। क्या क्या हो जाता है, तो वीक फिफ्थ का यदि बात करें तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। Arm and the leg buds formation हो जाता है, डेवलपमेंट ऑफ द फेस का स्टार्ट हो जाता है, डेवलपमेंट ऑफ गट भी स्टार्ट हो जाता है जिसको जीआई ट्रैक्ट बोलते हैं, और presence of the embryonic in the chorionic cavity में आ जाता है आपका, formation of the umbilical ring हो जाता है, ऑप्टिक का एंड द लेंस हो जाता है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको वीक वीक किस में देखने को मिल जाती है, तो वीक फिफ्थ में ये सारी कंडीशन आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा जो क्लास में कंडक्ट करवा रहा हूँ। ये मत सोचिएगा कि यहाँ पे मैं एमसीक्यू पुटअप नहीं करवा रहा हूँ, बट ये यदि मैं एमसीक्यू फॉर्म में डालता तो आपको बहुत कम कंटेंट क्या है कवर हो पाता, ठीक है। ये इसमें क्या है आपको बहुत ज़्यादा कंटेंट क्या है कवर हो पाएगा, ठीक है। बात करें हम कितने आ, कौन से वीक का, सिक्स वीक का बात करें तो फिजियोलॉजिकल अम्बिलिकल हर्निया देखने को मिल जाता है, डेवलपमेंट फेस हो जाता है, मतलब धीरे धीरे आपका फेस का क्या डेवलपमेंट होना स्टार्ट हो जाता है, मसल्स डेवलपमेंट धीरे धीरे स्टार्ट हो जाता है। किसमें हो जाता है, तो डेवलपमेंट मसल यहाँ पे धीरे धीरे स्टार्ट हो जाता है। एंडोडर्मल डेरिवेटिव्स भी आपको कितने सिक्स वीक में देखने को मिल जाता है, ओरिकल्स भी देखने को मिल जाता है, आर्टीरियल सेप्टम्स फॉर्मेशन भी यहाँ पे कितने देख वीक में देखने को मिल जाता है। आर्टीरियल जो सेप्टम होता है वो आपका किस में देखने को मिल जाता है, तो डे फोर्टी वन में देखने को मिल जाता है, या बात करें सिक्स वीक में, ठीक है। अच्छे से ध्यान रखना है, आने वाले एन एच एम मध्य प्रदेश में आपसे पूछा जा सकता है। डिजिट फॉर्मेशन भी यहाँ पे हो जाता है, वीक सिक्स का बात कर रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स वीक सेवन्थ का बात करते हैं कि वीक सेवन्थ में क्या क्या कंडीशंस एक बेबी को डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है। तो वीक सेवन्थ का यदि बात करें तो limb cartilage and the digital race हो जाती है, डेवलपमेंट ऑफ द फेस आपका स्टार्ट ही कंटिन्यूसली में चलता रहता है, जो कि स्टार्टिंग हुआ था आपका फिफ्थ वीक से। और फिर बात करें हम किसका और सेवन्थ वीक में क्या क्या देखने को मिलता है, contractional and the ventricular septa देखने को मिलता है। और बात करें four and fifty seven external genitalia यहाँ पे डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, अच्छे से ध्यान रखना है कि एक्सटर्नल जेनाइटेरिया कौन से वीक में देखने को मिलता है और कौन से डे में देखने को मिलता है। तो forty six to forty seven days में ये चीज़ डेवलप हो जाती है। फेशियल प्रोमिनेंस फ्यूज्ड हो जाता है, ठीक है। और डिजिट्स, पेरेंट्स, आईलिड्स फॉर्मेशन हो जाता है। किसमें हो जाता है? तो वीक ए सेवन्थ का बात करें तो इसमें क्या देखने को मिलता है आपको, आईलिड का फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। धीरे धीरे आईलिड का फॉर्मेशन 49 डेज में बेबी में एक जो न्यू बोलते हैं एक एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो I hope यहाँ से आपको वीक समझ में आ रहे होंगे। बात करें हम किसका, ये तो यहाँ पे कितने वीक से हो गया, तो ये वीक किसमें मिलेगा, सेवन्थ वीक का यहाँ पे देखने को मिल गया। तो I hope आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा कि एक बेबी का डेवलपमेंट कैसे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे वीक सेवन्थ का, का ही आज हमने आपके साथ डील किया है। आगे जो भी होगा वीक सेवन्थ से लेके तो वीक कम्प्लीटली जो फोर्टी सिक्स थे फोर्टी पूरा कंप्लीट फोर्टी सेवन वीक तक या फोर्टी थर्टी सिक्स वीक तक मैं पूरा कंप्लीट आपको डिटेल में वीडियो बना के बता दूंगा। आज के लिए इतने ही वीक का आपके लिए जो यहाँ पे क्लासेस रहने वाला है वो रहने वाला है, ठीक है। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आपके लिए यहाँ पे कवर अप किए हैं। क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो भी हम यहाँ पे रीड आउट कर लेते हैं। The largest cavity of the body कौन सा है, ठीक है, कौन सा है, तो largest cavity of the body कौन सा है, तो वो उसको क्या बोलते हैं, एब्डोमिनल कैविटी बोला जाता है। Largest sesamoid bone of the body किसे बोला जाता है, तो उसको पेटेला बोला जाता है, ठीक है। क्या बोला जाता है, पेटेला बोला जाता है। Largest branch of the femoral artery, तो प्रोफेंडा फीमोरस आर्टरी बोला जाता है। Largest ganglion of the neck in the superior cervical ganglionic बोला जाता है। Longest vein of the body long cephalic vein बोला जाता है। Total degree of the rotation of midgut during development 270 degree का होता है। एंटी क्लॉकवाइज होता है। Angle of the humeral torsion in the 160 degree का होता है। और बात करें यदि हम angle of the femoral torsion is 50 degree का होता है। First artery to appear in the embryonic, तो ये होता है कौन सी आर्टरी अपीयर हो जाती है, right and the left primate aorta यहाँ पे अपीयर हो जाती है, ठीक है। क्या हो जाती है, right and the left left primitive aorta क्या होता है, अपीयर हो जाती है। बात करें हम नेक्स्ट गोल्डन पॉइंट का या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का बात करें, first teeth to appear is the lower centre incisor आपका अपीयर हो जाता है। First permanent teeth to appear in the infant, तो फर्स्ट मोलर होता है। First bone of the ossify in the body clavicle होता है। C seven second bone to ossify तो मैंडिबल होता है, ठीक है। याद रखना है ये ड्यूरिंग एम्ब्रियोजेनिक पीरियड का बात कर रहे हैं कि फर्स्ट अपीयर कौन सा होता है, या एक जो बच्चा होता है वो धीरे धीरे डेवलपमेंट होता है उसका माइलस्टोन के बारे में भी आपको बताया जा रहा है, ठीक है। बात करें हम नेक्स्ट का कि नेक्स्ट आपके लिए क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाला है, disease cause by the bacteria, ठीक है। ये, ये भी कभी-कभी आपसे ऐसा भी पूछ लिया जाता है कि कौन से बैक्टीरिया से कौन सा डिसीज़ यहाँ पे कोज होता है। कोलेरा से किसके द्वारा होता है, तो विब्रियो कोलेरा होता है। एंथ्रेक्स किसकी वजह से होता है, तो बेसिलस एंथ्रेसिस की वजह से होता है। डिप्थीरिया किसकी वजह से होता है, तो स्टूडेंट्स डिप्थीरिया आपको कोनीबैक्टीरियम डिप्थीरिया की वजह से होता है। लेप्रेसी किसकी वजह से होता है, तो मायोबैक्टीरियम लेप्राई की वजह से आपका लेप्रेसी देखने को मिलता है, ठीक है। क्या देखने को मिलता है, मायोबैक्टीरियम लेप्राई की वजह से आपका लेप्रेसी यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। माइकोबैक्टीरियम लेप्रेसी की वजह से आपका लेप्रेसी देखने को मिलता है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि किस टाइप से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाने हैं। बोटुलिज्म किसकी वजह से होता है? तो क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिज्म की वजह से होता है। सिफिलिस किसकी वजह से होता है? तो ट्रेपोनेमा पेलिडम की वजह से होता है। टेटनस क्लोस्ट्रीडियम टेटेनाई की वजह से होता है। ट्रोकोमा किसकी वजह से होता है? क्लैमिडिया ट्रोकोमाइटिस की वजह से होता है। ट्यूबरकुलोसिस माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की वजह से होता है। टाइफॉइड फीवर साल्मोनेला टाइफी की वजह से होता है। वूपिंग कफ बोर्डेटेला पर्टुसिस की वजह से आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो disease caused by the virus, मैंने अभी disease caused by the the bacteria बताया, अब disease caused by the virus. AIDS किसकी वजह से होता है? तो एचआईवी की वजह से आपको एड्स की कंडीशन देखने को मिलती है। इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा वायरस की वजह से देखने को मिलता है। मम्प्स भी आपका एक वायरस डिसीज है, ये मम्प्स किसकी वजह से देखने को मिलता है? तो मम्प्स वायरस की वजह से देखने को मिलता है। पोलियो, पोलियो वायरस की वजह से देखने को मिलता है। Chicken pox varicella zoster virus की वजह से देखने को मिलता है। Small pox it is caused by the either of the two virus, variola virus की वजह से देखने को मिलता है, ठीक है। मीजल्स का बात करें तो पैरामिक्सो वायरस की वजह से देखने को मिलता है। डेंगू फीवर का बात करें तो डेंगू वायरस की वजह से देखने को मिलता है। चिकनगुनिया किसकी वजह से होगा? चिकनगुनिया वायरस की वजह से देखने को मिलता है। रेबीज रोटा वायरस की वजह से आपको देखने को मिलता है, ठीक है। Disease caused by the fungi, athlete foot किसकी वजह से देखने को मिलता है? तो एपिडर्मोफाइटम की वजह से देखने को मिलता है। Disease caused by the protozoa malaria होता है जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स की वजह से होता है। एम्ब्रियोनिक डिसेंट्री एंटोमोबा हिस्टोलिटिका की वजह से देखने को मिलता है, ठीक है स्टूडेंट्स। कुछ बुलेट्स फॉर्म है यहाँ पे, वो भी उसको कवर कर लिया जाता है। Which is known as the river of the life, तो ब्लड को बोला जाता है। Blood circulation was discovered by the, तो विलियम हार्वे ने ब्लड सर्कुलेशन डिस्कवर्ड किया था। The total blood volume in adult तो पाँच से छः लीटर का टोटल वॉल्यूम अडल्ट का होता है। The pH of the human blood is the seven point thirty five से तो सेवन पॉइंट फोर फाइव देखने को मिलता है। The normal blood cholesterol level is, तो डेढ़ सौ से लेके तो ढाई सौ एम जी देखने को मिलता है। Fluid, the fluid part of the blood क्या होता है? प्लाज्मा होता है। और बात करें हम नेक्स्ट का ब्लड का, तो plasma protein fibrinogen has in active role in the clotting of the blood, इसके लिए राइट आंसर रहता है plasma protein globulin function is, तो एंटीबायोटिक्स बनाने में हेल्प करता है। Plasma protein maintain the blood pH, albumin के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है plasma protein. Biconvex disc shaped blood cells answer RBC रहने वाला है, ठीक है। Non nucleated blood cell RBC रहता है। Respiratory pigment present in RBC, haemoglobin present होता है। Red pigment present in RBC, haemoglobin, ठीक है। बात करें RBC produce in the bone marrow में होता है। Iron content pigment of the haemoglobin, haem haem की तरफ से होता है। Protein containing pigment of the haemoglobin, globin की वजह से देखने को मिलता है। और ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी स्प्लीन को बोला जाता है। Blood bank of the body spleen को बोला जाता है। Life life span of RBC one twenty days देखने को मिलता है, ठीक है। बात करें total count of the measure by the instruments known as the answer is the haemo ही, ही क्या लिखा है, हीमोसाइटोमीटर की वजह से हम उसको मेजरमेंट कर पाते हैं, ठीक है। A decrease in the RBC count is known as the, इसको एनीमिया बोला जाता है। And increase RBC count in the the polycythaemia बोला जाता है। A high concentration of the bilirubin in the blood cause the jaundice होता है। The disease resistant blood cells is the WBC होता है। Which WBC known as the soldier of the body, soldier of the body तो न्यूट्रोफिल्स बोला जाता है। लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी किसे बोला जाता है? मोनोसाइट्स को बोला जाता है। स्मॉलेस्ट डब्ल्यूबीसी लिम्फोसाइट्स को बोला जाता है। एंटी <clears throat> antibodies produce WBC lymphocytes होता है। लाइफ स्पैन ऑफ डब्ल्यूबीसी 10 से 15 दिन रहता है। Blood cell forming and the important role in the blood clotting the thrombocyto या प्लेटलेट का रहता है। बात करें हम vessels in the called as the thrombus बोला जाता है, ठीक है। Anticoagulant present in the blood तो हेपेरिन रहता है, ठीक है। बात करें हम heredity bleeding disease the haemophilia रहता है, ठीक है। ब्लीडर्स डिसीज़ क्या है? हीमोफीलिया है। क्रिसमस डिसीज़ क्या है? हीमोफीलिया है। A type of the anaemia with the sickle cell shaped the sickle cell anaemia है। विस्कोसिटी ऑफ द ब्लड से 4.5 से लेके तो 5.4 देखने को मिलती है। Instrument used to measure haemoglobin तो हीमोग्लोबिनोमीटर देखने को मिलता है। Who demonstrate the blood group तो इसका देखने को कार्ल लैंडस्टीनर देखने को मिलता है इसका right answer. Who demonstrate R H factor तो कार्ल लैंडस्टीनर ने आर एच फैक्टर का डिस्कवर किया था। Blood group which is called the universal donors O है। Blood group which is called the universal recipient A B है। Blood group is the most common among the Asian तो बी है। एंटीडोट ऑफ द थ्रोम्बोसाइटो ड्रग्स तो इसके लिए राइट आंसर क्या देखने को मिलता है आपको? एंटीडोट ऑफ द थ्रोम्बोसाइटिक क्या देखने को मिलता है? हेपेरिन देखने को मिलता है। एम बात करें वन टू हर स्लोली देते हैं, ठीक है। तो आई होप स्टूडेंट्स आप सभी को यहाँ पे जो मैंने क्लास कंडक्ट करवाया है वो आपको समझ में आया होगा। इसमें कुछ आपको fetal development regarding direct MCQ देखने को मिले थे और कुछ आपको देखने को मिलता है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि कौन सा डिसीज़ कौन से बैक्टीरिया की वजह से होता है, कौन सा डिसीज़ वायरल डिसीज़ है, और कुछ ब्लड्स पॉइंट पॉइंट में आपको मैंने यहाँ पे चीज़ें कवर करवाई है। तो आई होप आपको ये क्लासेस समझ में आया होगा। यदि हमारा क्लासेस आपको समझ में आया हो तो आपके फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करिएगा ताकि सबको ही क्लास का बेनिफिट मिल पाए और सबको ही एनएचएम में अच्छे से अच्छे गेन कर पाए, ठीक है, मार्क्स अच्छे से अच्छे गेन कर पाए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं एक न्यू क्लास के साथ, जब तक बने रहिए आप Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल पर। जय हिंद, जय भारत। और वीडियो का लिंक ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करना है और क्या करना है, यदि कोई चैनल पे नया आया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव क्लासेस आपसे मिस ना हो और आपको क्लास का बेनिफिट मिल पाए। मिलते हैं एक न्यू क्लास में न्यू अपडेट के साथ। जब तक बने रहिए आप Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल पर। जय हिंद, जय भारत।